दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको एडियो में होने वाले दर्द के बारे में बताने वाले हैं इसके कारणों के बारे में बताने वाले हैं इसके घरेलू इलाज के बारे में बताने वाले हैं अगर आपको सुबह उटते ही बिस्तर से उटते हैं जैसे ही एडियो में दर्द होता है, हलका सा चलते हैं जैसे दो से तीन मिनट तो दर्द में थोड़ा सा अराम मिलता है, लेकिन ये दो से तीन मिनट में बहुत जादा एडियो में केजाओ महसूस होता है, चुबन महसूस ह चलने फिरने में बहुत मुश्किल तकलीफ महसूस होती है तो ऐसे में आपके मन में एक सवाल आता होगा कि अचानक इस दर्द के उठने का कारण क्या है सबसे पहले आपको इसके पीछे की कारण बताने वाली हूं ताकि इसका इलाज बहुत अच्छे से किया जा सके दोस्तो आयरुवेद के नुसार हमारे श्रीर में वात यानि वायू बढ़ने की कारण एडियों में दर्द, सूजन की समस्या वात बढ़ने पर एडियों में दर्द होता है पित बढ़ने पर एडियों के अंदर गर्माहट और जलन महसूस होती है इसके इलावा अगर कोई महिलाए बहुत ज़्यादा अपना यूरिन रोकती है यनि कि एक घंटा दो घंटे ज़्यादा टाइम अपना यूरिन रोकती है तो उनके अंदर इंडियों में दर्ध होना बहुत सा भाविक सा है इसके इलावा ऐसे लोग जो नींद की गोली बहुत जादा लेती हैं, जिनको काम के सिलसले में जादा समय तक खड़े रहना पड़ता है, इसके इलावा वजन बहुत बड़ा हुआ है, मुटापा है, तो ये बहुत बड़ी वज़ा है, इसके साथ ही साथ शरीर में पोश्यक का बढ़ना, कि शरीर में यूरिक एसेड आम तोर पर उस थिती में बढ़ता है, जब हम प्रोटीन डाइट का सेवन बहुत जादा मात्रा में करते हैं, या किसी भी कारण से हमारा लीवर प्रोटीन को डाइजेस्ट नहीं कर पाता, जब आपका डाइजेस्ट सिस्टम सही स काम नहीं करता, तो बाडी में एसेड बढ़ने लगता है, वहीं एसेड बलड में चला जाता है, जब बलड में एसेड धीरे बढ़ने लगता है, तो ये यूरिक एसेड का रूप धार्न कर लेता है, लेकिन जरूरी नहीं है कि आपको यूरिक एसेड की प्रोब्लम हो, गट या गाउट का रूप ले लेती है, तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि ऐसा कौन सा इलाज है जो इसके लिए बहुत सटीक है, एडियों में दर्द होने पर ऐसे आहार का सेवन नहीं करना चाहिए, जिससे सूजन होने का खत्रा हो, जैसे कि आपको चाय काफी नही नहीं डाल कर पीते हैं, उनके श्रीर में एसेट की मातरा बढ़ती है, और धीरे-धीरे एसेट जो है, वो खून में चला जाता है, जोडों में जमा होने लगता है, क्रिस्टल का रूप ले लेता है, और दोस्तों यही धीरे-धीरे गटिया अर्थ्राइटिस का रूप ले लेता है, इसके इलावा खटी चीज़ें आपको नहीं खानी, अचार नहीं खाना, चीनी का इस्तमाल बहुत जादा मात्रा में नहीं करना, जादा मात्रा में चीनी का इस्तमाल करने से शरीर में एसिड बढ़ता है, इसके साथ ही दोस्तों, अगर आपको एडियों में दर्ध है काफी समय से है यानि कि आप साल डेट सांसे इसी समस्या से परेशान है तो आप एक बार यूरिक एसिद की जांच जरूर करवा लें अगर बाड़ी में यूरिक एसिद बढ़ा हुआ है तो प्रोटीन आपको कम से कम लीना है हाई प्रोटीन आपको प्रहेज करना है आपको क्या खाना है जरा उनके बारे में भी जानले इसके साथ मैं आपको बताने वाली हूं घरेलू उपाय के बारे में जिसका इस्तमाल आपको लगातार करना है तो आप अपनी डाइट में बीट रूट शामिल करें यानि चकुंदर शामिल करें गाजर खाईए लौकी खाईए सुबह सुबह खाली पेट खाने की आदट डाल लीजिए अभी बारिश का आपका सेवन करें आएए जानते हैं इलाज के बारे में जिसके इस्तमाल से आपके शरीम में जितना भी एसेड है आपके ब्लट में जितना भी एसेड है सब को बाहर कर देगा इडियो में होने वाले दर्ट को ठीक कर देगा ये नुसका आपको करना क्या है सुबह खाली प उसको पी सकते हैं, आधा कप गुन-गुने पानी ने 20 ml अलोवेरा जूस मिलाना है, और 4 तुलसी के पत्ये मिला लेने हैं, इसे पी लेना है, तुलसी के पत्यों को चबा कर नहीं खाना, इसे आप पानी के साथ गटक सकते हैं, यानि निगल सकते हैं, दोस्तों ये बहुत ही powerful फुल उपाई है ऐसा आपको लगातार एक महीने तक तो करना ही है लेकिन एक हफ़ते के अंदर आपका एडियों का दर्द खतम हो जाएगा लेकिन पूरी तरह से यूरी कैसिट को शरीर से बाहर निकलने के लिए एक महीना लगातार इसका सेवन करना है इसके साथ ही अगर शर छुखाम की समस्या है ठंडी तासेर वाली चीजें आपको परिशान करती है या सास लेने में दिक्कत करती है या अस्थमा की समस्या है तो लोकी की तासीर ठंडी होती है तो आपने यहां फिर लोकी के जूस का इसतिवाल नहीं करना इसके इltryकिस बावाइज एंगा, इसके इसमें घी की मात्रा थोड़ी कम ही रखे इसके इलावा आपको रात को खाना खाने की एक घंटा बाद में हल्दी वाला दूद पीना है अब मैं आपको एक चीज बताने जारे हूँ जो आपने खाना खाने के बाद जरूर करनी है दोस्तों कम से कम 2-3 मिनट के बाद आप वज पूजन या फिर नसों में होने वाला खिचाव या फिर होने वाला दर्द इसमें बहुत अराम मिलेगा आप एक टब या बाल्टी के अंदर गुन-गुना पानी डाल लीजिए इसमें दो चमच आपने सैंदा नमक डाल देना है जब नमक अच्छे से घुल जाए तो आपन सरसो का खिचाव दूर हो जाता है अगर सूजन है दर्द है तो उसमें भी बहुत फाइदा मिलता है इसके इलावा आपको अपनी एडियो में मसाज करनी है मसाज सिर्फ तिल के तेल से की जाती है सरसो के तेल से की जाती है ऐसा तेल जो बहुत जल्दी आपकी बॉड़ी मे लेकिन अगर आप सरसो के तेल से मालिश कर रहे हैं तो सरसो के तेल के अंदर आपको चार से पांच कली लसुन की कूट कर बिना चीले डाल लेनी है और इसे गरम करना है इस तेल को तयार करके रात को सोधे टाइम आपने पैरों के तल्वों पर और एडियों पर आपने मालिश आपको एक डियो को रिलेक्स करने वाली एकस्यस है जो आपके लिए बहुत aumentar होगी दोस्तो कुछ ऐसे लोग होते हैं जो वारी भरकम चीजे नहीं खा सकते, मैं यह इलाज नहीं कर सकती, यह कर सकता, यह कुछ मैं वो नहीं कर सकता, तो आपको मैं एक ऐसी exercise बे बता देती हूँ, जो आपके लिए 50% दर्द को दूर करने वाली है, दोस्तो इसके लिए आपको चाहिए, रोटी बनाई जाती है ना वह यही बिलन आपने लेना है, दोस्तो इस बेलन को आपने अपने पैरों के तल्वों पर इस तरीके से नीचे रखना है, आप किसी भी चेर पर या बैट पर बैठ सकते हैं, इसके बात जैसे मैं आपको कर के दिखा रहे हूँ, इस तर करते हुए, आपने इसे रोटी बेलते हैं, उस तरीके से करना है, दोस्तो ये तरीका अगर आप करते हैं, ये एक्सोसाइज अगर आप रोजाना करते हैं, दिन में 4-5 बार, 5-5 मिनट के लिए कर लीजिए, तो दोस्तो 50% ADO का दर्थ ठीक हो सकता है, आप बेलन की बजाए बोटल भी पानी वाली ले सकते हैं, या फिर कोई भी ऐसे हार्ड चीज, जो रोलर के रूप में हो, दोस्तो ये इन्फोरमेशन ये चानकारी यहीं तक थी, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी, आपकी काम की है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, अगर आपके कोई भी सवाल है तो ज़रूर पूछिए, आपकी हर एक सवाल का जवाब ज़रूर दिया जाएगा, मिलते हैं दोस्तों नेक्ट वीडियो में, तब तक के लिए, stay healthy, always be happy, thank you for watching my video, okay, bye